कि नमस्कार में तुरू आप शोका हमारी चैनल में स्वागत है मंत्र द्रश्टा ब्रह्मरिशी कि श्रिंखला को आगे बढ़ाते हैं जगली खड़ी लेकर आए हम मंत्र द्रश्टा महर्शी वामदेव महर्शी वामदेव रिव्वेद के चोथे मंडल के मंत्र द्रश्टा रिशी है चोथे मंडल में खुल सुक्त 58 है जिनके महर्ची द्वारा अगने इंद्र वरुन सोम, रिभू, दधिकाक्स, विश्वदेव तथा उसा अध्योताओं की स्थुतियां की गई उन इस्थुतियों में लोग कल्यान की उदात्त भावना नहीं थे, महर्ची वावम देव ब्रह्म ज्यानी प्था जात इसमर महात्मार है वाई पुराण में आया है कि अपने ग्यान से रिशित प्राप्त किया, ग्यान तो रिशीत आम गता हूँ वाई पुराण 69 क्यान दे रिग्वेद में रिशी ने स्वयम अपना परिशे दिया है, तदन सारी स्पेश्ट होता है कि इन्हें गर्भ में ही आत्म ग्यान और ब्रह्म विद्या का स्ताप्सात्का हो गया था रिग्वेद के निवने रिचाका उन्हें माता के गर्भ में ही दर्शन हो गया था, इसलिए उन्होंने माता के उदर में ही कहा था गर्भेनू सनन्ने निवेशाम बेदमहम देवानाम जनिमानि विश्वा सतम्मा पुरयाय सीर रक्षन्न नधा चेनू जवशा नीर दियम रिग्वेद मंडल 4, 27, मंत्र 1 रिचा का भाव यह है कि अहो कितने आश्चर और आनंद की बात है कि गर्भ में रहते रहते ही मैंने इन अंताकरण और इंद्रिय रूप देवताओं के अनिक जन्म का रहस्य भली भाद जान लिया है अर्थात मैं इस बात को जान गया कि ए जन्म आधिवास्तों में इन अंताकरण और इंद्रियों के ही होते हैं आत्मा के नहीं इस रहस्य को समझने से पहले मुझे सैकडों लोहे के समान कठोर सरीर रूपी पिजरों में और उध कर रखा था उनमें मेरी ऐसी दिन अहनता हो गई कि उससे छूटना मेरे लिए कठिन हो रहा था जैसा कि एत्रियों किसद में अध्याय दो खंड एक पांच्छ में जर्म मृत्यों के रहस्य क्रम से परमात्मा की प्राप्ती के क्रम से इसी वामदेव की रिचाओं को उध्गृत किया गया है अब मैं बाजपक्षी की भाद ज्यान रूप बल के वेग से उन सब को तोड़कर उनसे अलग हो गया हूँ उन सरीर रूप पिंजरों से मेरा कोई शंबंध नहीं रहा मैं सदा के लिए उन सरीर की अहनता से मुक्त हो गया हूँ इस रिचा में गर्व इस्थित वाम देव ने यह उपदेश दिया है कि देह आदि में आत्म गुध्धी नहीं करनी चाहिए क्योंकि देहात्म वाद ही अविद्या जन बंधन है और उस बंधन का नासी मौक्ष है जैसे पक्षी घोशले से भिन है वैसे ही यह आत्म तत्त भी सरीर से सरो था ब्यक्ति रिक्त है अलाग है इस प्रकार गर्व ग्यान महात्मा वाम देवरशी को गर्व में ही मोह नहीं हुआ उन्होंने विचार किया कि मेरा आविभावी सामान नहों कर कुछ विशिष्ट धंग से ही होना चाहिए उन्होंने सोचा कि माता की योनी से तो सबी जन्म लेते हैं और इसमें अत्यंत कष्ट भी अत्मै माता के पार्ष भाग का भेदन करके बाहर निकलोगा नाहमतो निर्याम दुर्गहेते रष्चताम पार्षवा नएग निर्मा आणि पार्षवा नेनेर गमाडी रीगवेत चार अठारा दो इंद्रादी द्यों ने जब गर विश्टिती वाम द्यों को ऐसा कार करने से रोका तो उन्होंने अपने समस्त ग्यान और अनभव का फरिचे देते हुए उनसे कहा हे इंद्र मैं जानता हूँ कि मैं ही प्रजापती मनु हूँ मैं ही सबको प्रेणा देने वाला सभिता हूँ मैं ही दिर्गतमाम मेधावी कक्षिवान नामक रिशी हूँ मैं ही अर्जुनी का पुत्र कुट्स नामक रिशी हूँ और मैं ही क्रांती दर्शी उसना रिशी मैं ही सब को चूंँ इसलिए मुझे आप सर्वात्मा के रूप में देखें वाम दियों कि इस रिचा को आप समझ सकते हैं अहम मनुर्भं सुर्यस्चा अहम कच्छी वाम्रिशी रस्मी विप्रह अहम कुट्समार जुने नान्रे इस प्रकार अपने आत्म ज्यानतता जन्वान तरी ज्यान का परजे देखें वाम दियों ने अपने योगवल से सेन पक्छी बाज पक्छी का रूप धारन का लिया और बड़े वेग से विए अपनी माता की कुक्छी प्रदेश से बाहर निकल पड़े उनके इस कारे से इंदर रुष्ट हो गया किन्त वाम दियों ने अपने इस्तुतियों द्वारा उन्हें प्रसंद का लिया और इंदर की उन पर क्रिपा हो गई अलांतर मुआम दियो रिशी जब दर्दिता से ग्रस्थ हो गए तब भी इंदर दियोता ने उन पर क्रिपा की और उन्हें अमरित के समान मज़ूर प्याप रहन किया इससे वाम दियो संत्रिप्त हो गए इंदर की प्रसंसा में वाम दियो रिशी का उठते हैं दियोतित होने वाले अगनी आज दियोताओं के मद्धित मैं इंदर के समान अन किसी दियोता को नहीं देखता हूँ जो शुक्षांती देश तके न देवेशु विवीदे मारडी तारम रिगवेद चार अठारत तेरा उन्होंने ही मुझे मधुर जल प्रदान किया मध्ध्वा जभार रिगवेद आठ चार अठारत तेरा माची वाम देवन विश्वा मित्र द्वारा द्रिष्ट संयात सुक्त का प्रचार किया विश्वा मित्रेण द्रिष्टान वाम देव और स्रिज्यते एत्रे ब्राहमण इन्होंने अनेक यज्य यज्यादिक अनुष्ठान किया था स्वयम इन्द रुपश्ति ठोकर इनके यज्ज की रक्षा करते थे रिग्वेर 4, 16, 18 वाम देव रिशी ने स्वयम कहा है कि हम साथ छवंग्रिया और वाम देव मिधावी हैं हमने ही अगनी की रस्मियों को उत्पन किया है रिग्वेर 4, 2, 15 वाम देव गौतम के पुत्र कहे गए हैं कुत्रकार रिशीयों में इनकी गर्णा है गायतरी मंत्र के 24 अक्षरों के प्रिथक प्रिथक रिशी हैं उनमें पाच्वेर अक्षर के रिशी वाम देव हैं इनका तप स्वाध्याय अनुष्ठान तथा आत्म निष्ठय के अत्यंत प्रसिद्ध है मुख्य रूप से इंद्र अगनी तथा शविता देव के उपासक्वे इनके जीवन में सौज संतोष अपाइग्रह तथा परहित का उदात भाव प्रतिष्ठित था इसी तप स्वाध्याय और अध्यात में साधना के बल पर उन्हें मंत्र सक्ति का दर्शन हुआ रामाय राज में वड़न आया है कि महर्शी वामदेव राज रसी दसरत के प्रधार हित्विक और कुल पुरोहित रहे है अचार सायने इस घटना का ब्यूराण कुशिस प्रकार दिया है गर्भस्थो ज्यान संपन्नु आमदेव महामुनिही मतिम चक्रेन जायय योनी देशात्तु मात्रितह किन्तु पार्श्वाजित स्चेती गर्भेशयानम सुचिरम मातूर गरभाद नीर गरतमम सेन रूपम समास्थ्यायम गरभाद योगे ननिश्रिता डशीर गर्भेशयानम सन्नु भूते गर्भेशयानम सने निती रिग्वेच्यार अठार के प्रारम में शाळभास्य रित्विजु द्वाभीमतो तस्याश्या आम डिसीस तमो बशिष्टु आम दिवश्य मंत्रिर्श्य तथा परई बाल मिखी रामारी एक स्ताथ चार वाम देव रफकुर गुर्ग्यानी राम चरित मानस वाम देव बशिष्टव आ सचियो महाजन सकल बुलाए मनिगो हात भरत उपदे से कहीं पर मारत बचन सुदे से राम चरित मानस इस प्रकार महारी वाम देव के मंत्र दश्टा रिष्यों में बेशेश महिमा है महारी वाम देव और वाम देव मंदल रिवएत का चावथा मंदल महारी वाम देव के द्वारा द्रिष्ट है इसलिए वामदेव मंडल और इनके दौरा दिश्ट रिचाय वामदेवी रिचाय खलाते हैं चतुर्स मंडल के प्रारण में कई सुक्तों में अगनी देव की महनी शुतियां जिन में अगनी देव के विविन शरुपूत्था उनके कारियों का व्यूरण है इस मंडल में कई आख्यान भी आया है तो लह हमेशुक्त के रिचाओं में राजर्षी कुछ का ख्यान रुडुर्ण नामा के राजर्षी थे उनके पुत्र थे कुछ एक बारा राजर्षी कुछ जब सत्रूअ द्वारा संग्राम में पराजित हो गए तब असक्त रूरूर ने सत्रों के विनाज के लिए दियोराज इंद्र का आवहन किया, इस्तुति से इंद्र प्रसंद हो गए और उन्होंने स्वयंग पश्थित होकर उनके सत्रों को मार गी रहा, तदंतर इंद्र तहा कुट्स में अत्यांत प्रिती हो गई, इतना आए नह प्राप्त राजर्शी कुट्स को देवलोप में ले गए और अपने ही समान उन्हें रूप प्रदान कर अपने अरधासन पर उन्हें भीठाया, उसी समय देवी सची वहां उपस्तित हुई, तो यह दो इंद्र को देखकर ससंकित हो गई और निरणाय न कर जाए कि वास्ता प्रदान कर अपने साथ भक्त को साच्छा दर्सन देते हैं, उसका कारिशिद्ध कर देते हैं और उसे अपना पद विफ्कदान कर देते हैं, अथा देवताओं की भक्ति करने चाहिए, इससे भगवान की सनिद्ध राप्त हो जाता है, ऐसे में इस मंडल में पुरू कुछ पुत्र राजर्ची तरस दस्यु आदि के भी अनेक सुंदर प्रड़ात पद आख्यान आये हैं, सवरी रिचा चेतुर्थ मंडल में एक मुख्य रिचा मंत्र आये हैं, जो सवरी रिचा कहलाती है, इस रिचा के द्रष्टा हुआ आमदे और इसी हैं, और इसमें भगवान सुरे की सर्वात्मा, सर्व्यापक्ता, सर्वनियंता, सर्वाधार्त परंप्रम्न पर्मात्मा के रूप में निरुपित किया गें, अतह इस रिचा का सुर्य आदित्या सविता संबंदी बेद में, सभी मंत्रों में विशेष महत्वय रिचा इस प्रकार से हैं, हसा हसूची सद बसूरंत रिच्छ सद जोता बेदी सद तीथी तप दुरोड सत रिशद बरस दृत सद ब्योमस दप जागो जारित जा अद्रिजारितम रिगवेद चार चालीज पांत यह मंत्र विशेश महत्तु का होने के काराण यह जुर्वेक के दस चौद चौबिस बारा चौद कान्व साख्या सोरा पांच अथारा पंदरा तैतरी संहिता एक आठ पांच दो चार दो एक पांच एतरी ब्राहमल चार पीश्ट था तैतरी आराण एक दस दो दो में दस दस दो आधिमे अथावर उपनियस्त है आज सुलायन सोत्र सुत्र आजमे निस दिश्ट है कि यह सवरी रिचा मैत्रा वरुर सस्त्रयाग में विन्युक्ठ है रिग्वे विधान दो दो सचालीश में एक श्लोक इस प्रकार आया है हंस सुचि सवरी त्यरी रिचा सुच रिक्ष दे दिवा करम अंतकाले जपनने ती ब्रामडव सद्मसाज स्वत्म इस श्लोक से यह भाव इस पश्ट है कि परोगतर रिचा हंस सुची सत्र में भगवान दिवाकर जो साच्छात परमात्मा के रुप में दर्षन दे रहे है उनकी अराधना करनी जाहिए अंत समय में इस रिचा का जब करने ती था आदित्य मंडल में जो हिरन पुरूश नारायन रिष्टित हैं उनका ध्यान करने से परमात्मतत्त्य की प्राप्ति हो जाती है और उनका शाष्व प्रमधाम प्राप्त हो जाता है उपरियुक्त रि संचरण करने वाले वहे ही लो मनुस्य में जय तेन रूफ से अन्तरा आता इस्तित है वही वरड़िय मंदल में इस्थिर वही शत्य सरक्षUp हैं वही ब्लक में उधक में रस्मों में प्रकट होते हैं इंडर अनि दीधोता तो प्रत्यक्षें केंटू भगवान आधित्य प्रत्यक्षें सब को नित्य दर्शन देते हैं यथा वे विद्वुत के रूप में चमकते हैं नित्य उद्याचल परुदित होते हैं इस प्रकार आधित्य ही सर्वाधिस्ठान ब्रह्मतत्य उपास हैं इसी प्रकार इस भूमिग और अज बंद्र के मंत्र है महत्त के मंधल के अंतिनग अठान्य शुक्त में 11 अरी चाहे अगनी की इस्तुति के लिए अज ये सुक्त विकलाता इसका आज मंत्र इस प्रकार है समुद्रा दूर मेर मधूमा उदार पांसुनाम शम्रित्व मानाठ गृतवस्यनामा गुहाम्यदस्ति ज्यव्या डेवानाम उम्रितवस्यनाभी प्रिव्यच्या अठाने चत्त्वारि सिंगा त्रयो अशय पादा यहां पंच देवतापरक्ण मंत्र है। इसी 98 सुक्त का तिसरा मंत्र है कि ऐसे ही सिंधोर्यू प्राद्बने सुग नाश्वू यहां मंत्र भी इसी सुक्त में है। इस प्रकार महर्चिवाम देव जिश्च चतुर्थ मंडल अक्ट्यंत महत्व का है। इससे अभ्यान से महर सिवामद्यो के महनी चरिता का किन्चित ख्यापन होता है, आपने सिद् advocate है जन्व जन्वांतर के ज्याण रखने वाले वेर सिवामद्यो इस शरीर का वेधन कर भगवान के धाम को प्राब करके आत्व काम हो सदा के लिए हो गए, स्वरगव लूगइ सरवान कांतत्पवा, मृत शंभावत, शंभावत, इतरियो dryer से 2-1 चल्ड, आशा करता हूं कि हमारा प्रयाशा को प्रसंद आये, प्रसंद करेगा और प्रसंद आये गा, इसमें कुछ संदेह आसपत भी चीजें हैं इसमें कोई संदेह कर सकता है उदाहरण के जैसे कि इसमें बताया गया है कि वाम देवरिसी जो थे वो की एक जो प्रकृति का नियम है कि गर्भ से निकलने का जो अग्रमार्ग है वहां से निकलता पार्सुमार्ग से उनका निकले यह हैं इसके पीछे कुछ सुश विज्यान है जैसा कि इतिहासिक बाते यह तियासिंट जो है कि यह तो यह तो इनका जो करने हैं इनका के इतिहासिक फ्रिश्प नहीं है इसके पीछ इसे कुछ सुस में विज्ञान है उस विज्ञान को समझने में कहीं भूल हुई है उस भूल को सुधारने के लिए हमें आपको प्रयास करना पड़ेगा और इस पर सोध करना पड़ेगा और सोध करके कुछ जो समय के साथ कुछ चीजों का जो शंदे है रहा है उसको दूर किया जा सकता है आसा करता हूं कि आपको अच्छा लगेगा और इस पर हम विचार करेंगे धन्यवाद आप मारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर सकते हैं